Hello friend, welcome back to my YouTube channel. तो आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, रोज़ की तरह आज फिर मैं लेकर के आ चुकी हूँ आपके लिए कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक जिससे कि आपके घंटों वाले काम मिनटों में हो जाएंगे। तो टिप नंबर वन होने वाला है यहाँ पे इस तरह से नेल पेंट और आईलाइनर और लिपस्टिक को लेकर के। कई बार जैसे कि हम ढेर सारी लिपस्टिक या नेल पेंट खरीद लेते हैं तो कभी-कभी ये सूखने लगती हैं, जिससे कि हम सूख जाने के कारण यूज नहीं करते हैं और इन्हें फेंक देते हैं। ये देखिए फ्रेंड, और ये गाढ़ी हो जाती हैं तो ये लगाने में ठीक तरह से नहीं लगती हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर करना है पानी गर्म, किसी भी बर्तन में आप कर लीजिएगा। तो पानी को गर्म कर लिया है, अब इसे गैस से नीचे रख लीजिएगा। अब इसमें आप इस तरह से नेल पेंट, आईलाइनर, लिपस्टिक भी डाल दीजिए लिक्विड वाली इस तरह से। तो फ्रेंड आप देखोगे कि जो ये सूख गए हैं तो ये दोबारा से यूज करने लायक हो जाएंगे और ये नेल पेंट भी दोबारा से नए की जैसी हो जाएगी। तो इस तरह से आप इसे सूखे हुए नेल पेंट, आईलाइनर को दोबारा से यूज कर पाओगे। तो ये देखिए फ्रेंड, आपको 10 मिनट बाद पानी से इसे निकाल लेना है। तो ये देख सकते हैं लगाने के बाद ये ठीक तरह से जो है कि लग रही है और ये बिल्कुल भी गाढ़ी नहीं है। इस तरह से आप इसे यूज कर सकते हैं नेल पेंट को। और ये देखिए आईलाइनर जो सूख गया था तो ये दोबारा से पहले की जैसे हो गया है। तो इस तरह से आप जो है कि सूखे हुए आईलाइनर को ठीक कर सकते हैं। ये देखिए तो सभी चीज़ें पहले की तरह हो गई हैं। अब इसमें कोई भी पैसा खर्च नहीं हुआ है। दूसरा टिप्स होने वाला हमारा इस तरह से बर्तनों को लेकर के, जैसे कि ठंडियों के मौसम में हमारे हाथ जो है कि बहुत ही ड्राई हो जाते हैं बार-बार बर्तन धुलने से, और बर्तन तो हमें कई बार दिन में धुलने रहते हैं। तो फ्रेंड इसके लिए एक मैं बहुत ही अच्छा जुगाड़ लेकर के आई हूँ, जिससे कि अब आपको ना ही हाथों में ठंडी लगेगी और ना ही आपके हाथ फटेंगे। तो आपको इस तरह से लेना है जुराब, ये तो सबके घरों में ही आसानी से मिल जाते हैं। और जुराब को हाथों में पहन लेना है इस तरह से, ये देखिए। तो फ्रेंड वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो ये देखिए दोनों हाथों में इस तरह से जुराब पहन लिए हैं। आप जुराब की जगह ग्लव्स भी यूज कर सकते हैं। इस, इसके बाद आपको लेनी है यहाँ पे पॉलीथीन। तो ये देखिए इस तरह से पॉलीथीन को अपने हाथों में पहन लेना है। पहनने के बाद ऊपर की साइड आप इसमें रबर बैंड लगा लीजिएगा पॉलीथीन में, ताकि ये नीचे को ना आए। तो ये देखिए फ्रेंड इस तरह से आप जो है कि बर्तन को धुल सकते हैं और साफ़ कर सकते हैं। अब आपके हाथों में ना ही ठंडी लगेगी और ना ही आपके हाथ जो है कि ड्राई होंगे, फटेंगे। तो इस तरह से आप ढेर सारे बर्तन जो है कि मिनटों में साफ़ कर सकते हैं और आपके हाथ भी गीले नहीं होंगे। इस तरह से आप बर्तन को साफ़ कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से सारे बर्तन को जो है कि साफ़ कर लिए हैं। तो फ्रेंड, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको इनमें से कौन सा टिप्स सबसे अच्छा लगा। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड, सारे बर्तन जो है कि धुल लिए हैं। अब हम इन पॉलीथीन को निकाल देंगे। तो ये देख सकते हैं आप, सॉक्स जो है कि बिल्कुल भी गीले नहीं हुए हैं। और दूसरे हाथ की पॉलीथीन को भी निकाल देंगे और हाथ भी ठंडे नहीं हुए हैं। तो इस तरह से फ्रेंड आप जो है कि इन सॉक्स को यूज कर सकते हैं। टिप नंबर थ्री होने वाला है इस तरह से स्विच बोर्ड को लेकर के, जैसे कि किचन के पास में जो स्विच बोर्ड होते हैं बहुत ही जल्दी गंदे हो जाते हैं और हमें इसे रोज़ क्लीन करना पड़ता है। तो फ्रेंड इसके लिए मैं बहुत ही अच्छा तरीका लेकर के आई हूँ। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे मास्क लेना है एक। तो इस मास्क को जो है कि हम चार तरह से यूज करेंगे। ये मास्क बिल्कुल भी फेंकने वाला नहीं है। तो ये देखिए यहाँ पे हमने इसकी कटिंग कर ली है और इस तरह से ये देख सकते हैं आप। तो हम इसका जो ये फैब्रिक है इसे निकाल लेंगे कुछ इस तरह से। तो ये देखिए हमने इसके एक फैब्रिक को ले लिया है। अभी दूसरे फैब्रिक को जो है कि हम बाद में यूज करेंगे और इसकी सारी चीज़ों को हम बाद में यूज करके दिखाएंगे। तो इसके बाद आपको लेनी है यहाँ पे स्टिक और इसके बाद आपको मास्क फोल्ड करके इस तरह से इसमें लपेट लेना है। ये देखिए फ्रेंड, तो इस तरह से आप जो है कि इससे बहुत ही अच्छे से जो है कि स्विच बोर्ड की क्लीनिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे रबड़ बैंड को लगा लेना है। इसके बाद आपको लेना है यहाँ पे कोलगेट और थोड़ा सा कोलगेट को आपको इस स्टिक में लगा लेना है इस तरह से। ये देखिए लगा लिया है। इसके बाद आप थोड़ा सा पानी इसमें डाल दीजिएगा ताकि ये गीला हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से हमने अच्छे से इसमें कोलगेट लगा के तैयार कर लिया है। इसके बाद हमें स्विच बोर्ड को इस तरह से साफ़ करना है। तो ये देखिए फ्रेंड, कई बार जैसे कि हमें यहाँ पे सफाई करने में करंट भी लग जाता है, तो आप इस तरह से स्टिक से साफ़ करोगे तो आपको कभी भी डर नहीं होगा करंट लगने का। और ये देखिए कोने कोने की सफाई कर सकती है बहुत ही अच्छी तरीके से जो है कि ये स्विच बोर्ड क्लीन हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड, इसमें जितनी भी गंदगी थी वो सारी साफ़ हो चुकी है।
स्टिक जो है कि बहुत ही गंदी हो गई है, देख सकते हैं फ्रेंड। इस तरह से आप इसे साफ़ कर सकते हैं। इसके बाद आपको कोई भी सूखा कपड़ा लेना है और अच्छे से इसे पोंछ देना है। इस तरह से ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे से क्लीन हो गया है। इस तरह से आप स्विच बोर्ड को साफ़ कर सकते हैं। I hope आपको ये आइडिया ज़रूर पसंद आया होगा। टिप नंबर फोर होने वाला है। इस तरह से चश्मे को लेकर के, जैसे कि चश्मे में जो फैब्रिक आता है वो कभी हम कहीं रख देते हैं जिससे कि हमें मिलता नहीं है, तो हमें इस मास्क वाले फैब्रिक को रख लेना है। ये बहुत ही सॉफ्ट होता है और इससे आप जो है कि इस तरह से चश्मे को क्लीन कर सकते हैं। देखिए, इससे साफ़ करने से ना ही चश्मे में कोई भी निशान आएंगे और बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। इस तरह से आप जो है कि इसे यूज कर सकते हैं। I hope आपको ये टिप्स ज़रूर पसंद आया होगा। टिप नंबर फाइव होने वाला हमारे मास्क को लेकर के देखिए, तो इस तरह से हमने इसकी बगल वाली पट्टी को काट के बचा लिया था, तो इसमें ये स्टिक जो निकलती है, ये देखिए फ्रेंड, ये तार जैसा, तो इसे भी हम बहुत ही अच्छे तरीके से जो है कि यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ, यहाँ पे लिए हैं ईयरफोन, और आपको ईयरफोन को इस तरह से फोल्ड करने के बाद जो हमने मास्क में से इसे निकाला था तो हम इसमें इस तरह से लगा देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, ये भी बहुत ही अच्छे से यूज हो गई है और ईयरफोन भी यहाँ वहाँ नहीं घूमेंगी। इस तरह से आप इसे रख सकते हैं बांध करके। टिप नंबर सिक्स होने वाला है। इस तरह से मास्क की डोरी को लेकर के, जो मास्क में ये डोरी लगी हुई थी तो इसे भी हमने काट करके निकाल लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह के आलू मैचर होते हैं, तो हम इसमें इस तरह से बांध देंगे, जिससे कि टांगने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। इस तरह से अब आप इसे कहीं भी हैंग कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, पहले इतने अच्छे से नहीं हैंग हो रहा था। इस तरह से जो ये झारा होते हैं तो हम इनमें भी बांध देंगे इसे। तो ये इसे भी हमने बहुत ही अच्छे तरीके से यूज कर लिया है। तो इस तरह से आप मास्क को जो है कि यूज कर सकते हैं। फेंकने की जगह अगर हम उसे यूज करेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। टिप्स नंबर सेवन होने वाला है। इस तरह से Rui को लेकर के, जैसे कि कभी हमें pillow बनानी रहती है और हम Rajai में से Rui को निकाल लेते हैं, तो ये देखिए फ्रेंड, हम इस तरह से उसे खींच खींच कर ठीक करते हैं, जिससे कि वो उतने अच्छे तरीके से ठीक नहीं हो पाती है।
और हमें काफ़ी टाइम भी लग जाता है इस तरह से इसे करने में और हमारी उंगलियां भी दर्द होने लगती हैं। तो फ्रेंड, इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे लेना है आपको मिक्सी का जार, ये देखिए, और आपको बड़ा वाला जार ही लेना है और इसमें इस तरह से आप तोड़ करके थोड़ी सी रुई डाल दीजिएगा, ये देख सकते हैं। इसके बाद आपको इसका ढक्कन लगा करके इसे मिक्सी में चला देना है। ये देखिए फ्रेंड, इस जिससे कि रुई नई के जैसी हो जाएगी और जब आप पिलो बनाओगे तो बहुत ही सॉफ्ट रहेगी। इस तरह से ये देखिए फ्रेंड, तो ये काफ़ी अच्छी हो गई है, जैसे कि हम मार्केट से इसे ख़रीद करके लाए हों। मिक्सी का जार भी ख़राब नहीं हुआ है। इस तरह से ये देखिए, ये बहुत ही सॉफ्ट हो गई है। इस तरह से आप जो है कि इसे निकाल के यूज कर सकते हैं। तो इसी तरह से फ्रेंड हम सारी रुई को जो है कि ठीक तरह से डाल देंगे मिक्सी के जार में और इसे पीस लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, ये बहुत ही अच्छे तरीके से जो है कि पहले की जैसी हो जाती है, नए के जैसी, और आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है। तो, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप मेरी वीडियो किस गांव किस शहर से देख रहे हैं।